दोस्तों, हमारे गन्ना किसानों की खेती में लगातार लागत बढ़ती जा रही है और इसका जो सबसे बड़ा कारण है वो हमारे किसान भाई रोग को नहीं पहचान रहे हैं। और इस समय जो सबसे बड़ी समस्या है वो है पोका बोइंग की। लेकिन पोका बोइंग एक ऐसी बीमारी है, एक ऐसी समस्या है कि हमारे किसान भाई उसको टॉप बोरर समझ लेते हैं और उसका जो कारण है वो ये है, इनके जो लक्षण होते हैं वो लगभग एक जैसे होते हैं। दोनों में गोब खराब होती है, गोब गलती है, सड़ती है और हमारे किसान भाई उसे टॉप बोरर समझकर उसमें वो लगा लेते हैं, जैसे कोराजन लगा ली, Virtako लगा ली, Ferterra लगा ली और वो उनकी शिकायत रहती है कि हमारे खेत का रोग समाप्त नहीं हुआ है। और तो दोस्तों, इसकी समस्या का समाधान क्या है और इसका कारण क्या है सब बताएंगे। और शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध करेंगे, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो दोस्तों, जब हमारे किसान भाई देखते हैं कि उनके खेत में उनकी जो ऊपर की टॉप बोरर जैसी समस्या आती है और वो उसे पहचान नहीं पाते हैं, जबकि ये समस्या जो होती है पोका बोइंग होती है और इसका जो कारण होता है एक फंगस होता है और ये फफूंदी जनित बीमारी है और इसका जो समाधान है उसका समाधान है कोई अच्छा फफूंदी नाशक। लेकिन हमारे किसान भाई जानकारी के अभाव में इसमें तरह तरह के कीटनाशक लगाकर अपनी लागत बढ़ा लेते हैं। इसके साथ साथ उनकी समस्या का समाधान भी नहीं होता है, इससे पैसा भी ज़्यादा खर्च होता है, समय की बर्बादी होती है और समस्या का समाधान न होने के कारण उनको लाभ की जगह हानि हो जाती है। तो दोस्तों, इस समस्या के समाधान के लिए ये ज़रूरी है कि हमारे किसान भाई इस समस्या को पहचानें कि ये समस्या क्या है। और दोस्तों, इसको पहचानने के लिए जो दोनों बीमारी हैं, ये दोनों समस्या हैं, इनकी जो पहचान है वह होनी ज़रूरी है और तभी इस पहचान कर और इसका समाधान कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो टॉप बोरर होता है, पहले टॉप बोरर की बात करते हैं, तो इसमें भी गोभी खराब होती है और इसकी जो पहचान होती है सबसे बड़ी वो ये होती है कि गोभ में छर्रे जैसे ये सुराख दिखाई देते हैं, जैसे किसी छर्रे से सुराख कर दिए गए हों, गोली से इसमें सुराख कर दिए गए हों, ऐसा लगता है। तो आप पहचानें कि ये टॉप बोरर है। लेकिन हमारे किसान भाई इन्हें बिना देखे ये कह देते हैं हमारे खेत में टॉप बोरर आ गया है, हमारे खेत में गुलार आ गया है, हमारे खेत में कंचुआ आ गया है, ये कुछ भी कह देते हैं जैसी उनकी भाषा होती है। लेकिन इस खेत में जो समस्या है इस समय वो होती है, ये होती है पोका बोइंग की। और पोका बोइंग की जो पहचान है वो ये होती है, जो हमारी पत्तियां हैं, जो गोब की पत्तियां होती हैं, उनका जो निचला भाग होता है पहले वो हल्का पीला पड़ता है, फिर उसमें सुकड़न आती है, जैसे कपड़ा धोकर निचोड़ दिया जाए और उसमें इस प्रकार के सुकड़न और सलवटें आ जाती हैं। उसके बाद पत्तियां आपस में उलझने लगती हैं और अगली जो इसकी समस्या होती है, जो मेन समस्या होगी कि वो गोब बाद में गलने लगती है, काली पड़ने लगती है और हमारा खेत बैठ जाता है और विकास करने की जगह वो नीचे को धंसने लगता है और हमारे किसान भाई उसमें तरह तरह के इंसेक्टिसाइड प्रयोग कर देते हैं। कोई कोराजन लगा देता है, कोई Ferterra लगा देता है, कोई Virtako लगाता है और जिसने जिसको बता दिया वो यही लगा देते हैं और कुछ ना कुछ प्रयोग करते रहते हैं और तीन तीन बार दवाई प्रयोग करने के बाद भी इस समस्या का समाधान नहीं मिल पाता है। तो हमारे किसान भाई इसको पहचानें और यदि उनके खेत में पोका बोइंग है तो उसमें आपको लगाना है जो साफेलाइजर आता है, यूपीएल कंपनी का साफेलाइजर आता है और आपके खेत में समस्या हल्की है, शुरुआत है, तो आप इसमें लगा सकते हैं एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। और समस्या ज़्यादा आ गई है, गंभीर आ गई है, तो आपको सवा किलो से डेढ़ किलो प्रति एकड़ हिसाब से लगा सकते हैं। इसको आपको रेत, बालू या सूखी मिट्टी या फिर यूरिया मिलाकर लगा सकते हैं। और इसको लगाने के समय इस बात का आप ध्यान रखें कि खेत में नमी होनी आवश्यक है। यदि नमी कम है तो आप उसके बाद सिंचाई कर दें। और इसके साथ साथ एक फार्मूला और है जिसमें आता है टेबुकोनाजोल प्लस सल्फर। इसकी मात्रा आपको एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको मिट्टी, बालू, रेत या फिर यूरिया मिलाकर प्रयोग करना है। लेकिन दोस्तों सावधानी की आवश्यकता यह है, आपको ये पहचान करनी ज़रूरी है कि आपके खेत में ये पोका बोइंग है और यह टॉप बोरर है। यदि पोका बोइंग है तो आपके रिजल्ट बहुत बढ़िया मिलेंगे, यदि टॉप बोरर है तो इसके रिजल्ट आपको नहीं मिलेंगे। तो इसके लिए आपको टॉप बोरर की ही दवाई प्रयोग करनी होगी। इस बात का आप बिल्कुल ध्यान रखें, अच्छी पहचान कर लें कि इसमें टॉप बोरर है या पोका बोइंग है। इससे संबंधित और वीडियो चैनल पर हैं, उन्हें देखकर भी आप पहचान कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।